ये देखें फ्रेंट्स कितने क्रिस्पी स्नेक्स बने हैं हमारे ये जितने बाहर से क्रिस्पी हैं उतने ही अंदर से सौफ्ट है हलो फ्रेंट्स मम्ता किचन रस्पीज में आप सभी का स्वागत है आज मैं आप सभी के लिए बनाने जा रहे हूं आलू के क्रिस्पी स्नेक्स आलू के क्रिस्पी स्नेक्स आप सुभह के नास्ते में, बच्चों के टीफिन में, पार्टीज में और इवनिंग में चाय के साथ खा सकते हैं इसे बनाना बहुत ही असान है, लगबग 5-10 मिनिट में असान ही से बन कर तयार हो जाते हैं टेस्ट में तो इसका कोई जवाब ही नहीं है, ये बहुत ही टेस्टी बनते हैं वीडियो शुरू करने से पहले, अगर अभी तक आपने मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सब्सक्राइब कर लिए, साथ ही बैल आइकन पर भी क्लिक करें, जिससे आपको मेरी न्यूव वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएं तो चले उस्तो बनाना शुरू करते हैं, ये टेस्टी कुरकरे स्नेक्स की रेसेपी सबसे पहले मैंने यहाँ एक बाउल में दो उबलेवे आलू लिये हैं, जिसे मैंने अच्छे से मैश कर लिया है ध्यान रहे आलू ज़्यादा उबलेवे नहीं होना चाहिए, वर्ना पेस्ट सही नहीं बनेगा इसमें हम डाल देंगे एक चमच अद्रक लसुन का पेस्ट, अगर आप अद्रक या लसुन कुछ नहीं खाते हैं, तो आप उसे अवोइड कर सकते हैं साथ ही इसमें डाल देंगे एक चमच लाल मिच प्वाऊडर, मिर्च को आप अपने सौ्द के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं और आधा चमच काले मिश पाउडर टाल देंगे, काले मिश पाउडर अगर आपको पसंद नहीं है तो आप इसे भी अवोइड कर सकते हैं और आधा चमच चाट मसाला, चाट मसाले से भी बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है स्नेक्स में और एक ती हाई चमच नमक डाल देंगे, नमक आप अपने स्वाद के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं साथ ही हम इसमें डाल देंगे एक बारी कटी हुई हरे मिर्च अब हम इसमें डाल देंगे हलके से चिली फ्लेक्स अब हम इसमें डाल देंगे चार चमच, कौन फ्लोर आप कौन फ्लोर की जगह आरा रोट का भी यूज़ कर सकते हैं अब हम साफ आतों से इन सबी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे हमें इसका सौफ्ट डो तयार करना है अगर डो तयार नहीं हो रहा है तो आप इसमें और कौन फ्लोर डाल सकते हैं ये देखे फैंस डो मैंने तयार कर लिया है आप देख सकते हैं बिल्कुल हलका सौफ्ट डो तयार हुआ है अब हम इस डो को एक प्लेट में निकाल लेंगे अब हम इस डो से स्नेक्स के लिए बॉल्स बनाएंगे इसके लिए मैं हाथों पे हलका सा ओय ले लूँगी जिससे डो हमारे हाथों पर चिपकेगा नहीं थोड़ा सा डो हम हाथ में लेंगे और इसे गोल-गोल घुमाते वे हम बॉल्स त्यार कर लेंगे ये देखी फ्रेंट सभी बोल बनाकर मैंने तियार कर ली है अब हम एक बाउल लेंगे इसमें हम डाल देंगे 1.5 टीस्पून कॉर्ण फ्लोर अब हम इसमें हलका सा पाने डाल देंगे लगबग 2-3 चमच इसे हम मिक्स कर लेंगे और इसका एक पतला सा पेस्ट त्यार कर लेंगे अब हम सभी बोल्स को इस पेस्ट में डिप करके ब्रेड क्रम्स की कोटिंग करेंगे इसे हमें अच्छे से डिप करके ब्रेड क्रम्स की अच्छे से कोटिंग कर लेनी है ये देखी इस तरीके से सभी बोस को हम इसी तरह से डिप करके ब्रेट क्रम्स की कोटिंग करकर तयार कर लेंगे ये देखी सभी बोस की मैंने अच्छे से कोटिंग कर ली है ये देखी पैन में मैंने तेल लिया है Geass की Flame को हम बिल्कुल low कर देंगे मैंने यह हम Refined Oil का use किया है आप इसकी जगए अपनी पसंद का Oil यूज़ कर सकते है अब हम इसमें 1 के करके सब भी बोल्स को डाल देंगे मैं इसमें एक बारे में आति बोल्स डाल रही हूँ कि देखिए 2 मिनट हो गये है इसका हलका color change हो गया है अभी ये आदी ही fry हुई है हमें इसे लगबग 1-2 मिनट और fry कर लेना है लगबग 2 मिनट हो गये हैं ये snacks बिल्कुल अच्छे से fry हो गये हैं आप देख सकते हैं कितना अच्छा color आया है अब हम इने निकाल लेंगे इसे हम अच्छे से जटका लेंगे जिससे extra oil जो होगा वो निकल जाएगा इसे हम एक plate पर निकाल लेंगे plate पर मैंने tissue paper लगा दिया है बाके बच्चे भी बोस को भी हम इसी तरह से fry करकर तयार कर लेंगे ये देखे friends सभी snacks को मैंने fry करकर तयार कर लिया है आपने देखा हुआ कितनी असाने से ये बनकर तयार हो गए है आप इसे एक बाद जुरू ट्राय करकर देखिएगा ये देखिए दोस्तों कितने crispy snacks बने है ये snacks जितने बाहर से crispy है उतने ही अंदर से soft है मैं आपको इसे तोड़ कर दिखा रही हूँ ये देखिए कितने जालीदार कितने soft है यकीन मानिए friends ये snacks बहुत ही tasty बनते हैं आप इसे एक बाद जुरू ट्राय करिएगा दोस्तों आप इसे बनाईए खाईए और अपना अनुभव मेरे साथ कमेंट बोक्स में जरूर शेयर कीजे आज अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें तो चली दूस्तों मिलते हैं नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाई